ट्रेविस हेड के बल्ले से सबसे तेज सेंचुरी आई, पांच पांच रिकॉर्ड्स की झड़ी लगाई। आईपीएल यानी इनक्रेडिबल प्रीमियर लीग में हैदराबाद और बंगलुरु के बीच एक मैच खेला गया और ये एक और इनक्रेडिबल मैच रहा जिसमें हैदराबाद के बल्लेबाजों ने एक बार फिर से अपनी इनक्रेडिबल बल्लेबाजी का नजारा पेश किया। इस ipl2024 के सीजन में हैदराबाद के बल्लेबाजों के द्वारा जिस तरह की धुआंधार बल्लेबाजी की जा रही है उसका एक बार और नजारा हमें यहां पर देखने को मिला, जब उन्होंने अपना ही पिछला 277 रनों का रिकॉर्ड तोड़ करके दो सौ सतासी रनों का एक नया आईपीएल का रिकॉर्ड बना दिया, सबसे बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया। और इस स्कोर को खड़ा करने में हैदराबाद के बल्लेबाजों के लीडर रहे ट्रेविस हेड। जी हां, ऑस्ट्रेलिया के ट्रेविस हेड, जिन्होंने भारत को डब्ल्यूटीसी के फाइनल में हराया था शतक बना करके, जिन्होंने ओडीआई विश्व कप भारत को हराया था फाइनल में शतक बना करके। यहां पर उन्होंने अपनी उस अपार क्षमता वाली बल्लेबाजी का एक और शानदार नजारा पेश करते हुए सबसे तेज शतक जड़ दिया और उनके इस तेज शतक की बदौलत ही हैदराबाद ने एक पहाड़ जैसा स्कोर खड़ा कर दिया। लेकिन कुल मिलाकर के आईपीएल के इतिहास का चौथा सबसे तेज शतक है। यहां बात करें हम अगर इनके इस रिकॉर्ड्स की, तो ट्रेविस हेड ने यहां पर शानदार शतक जड़ा है। सिर्फ उनतालीस गेंदों में उन्होंने अपनी सेंचुरी पूरी कर दी है। यहां पर ट्रेविस हेड ने शतक के बनाते ही एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। वो सबसे तेज सेंचुरी का रिकॉर्ड अब अपने नाम कर चुके हैं। जी हां, सबसे तेज सेंचुरी उन्होंने रिकॉर्ड बनाया है हैदराबाद की तरफ से खेलते हुए, यानी हैदराबाद की तरफ से बल्लेबाजी करते हुए सबसे तेज शतक बनाने का रिकॉर्ड अब उन्होंने अपने नाम कर लिया। इससे पहले यह रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के ही डेविड वार्नर के नाम था। डेविड वार्नर ने हैदराबाद की तरफ से इससे पहले सबसे तेज शतक लगाया था महज तैंतालीस गेंदों में, लेकिन अब उनतालीस गेंदों में ट्रेविस हेड ने शतक लगा करके उनके रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। ट्रेविस हेड ने कुल इकतालीस गेंदें खेली, इसमें एक सौ दो रन बनाए, जिसमें नौ चौके और आठ शानदार छक्के शामिल थे। आईपीएल इतिहास का सबसे तेज शतक बनाने से चूक गए ट्रेविस हेड। आईपीएल इतिहास की यह चौथी सबसे बड़ी पारी है। अगर हम बात करें यहां पर आईपीएल इतिहास के सबसे तेज शतक की, तो वो रिकॉर्ड आज भी ग्यारह साल बाद अनबीटन है, जो दो हज़ार तेरह में क्रिस गेल ने बनाया था महज तीस गेंद में शतक लगा करके। इसके बाद नंबर दो पर आता है यूसुफ पठान का शतक, जिन्होंने दो हज़ार दस में शतक लगाया था महज सैंतीस गेंद में, और जब इन्होंने ये शतक लगाया था उस समय आईपीएल के इतिहास का सबसे तेज शतक हुआ करता था। नंबर तीन पर यहां पर डेविड मिलर का शतक है, जिन्होंने अड़तीस गेंद में शतक लगाया था दो हज़ार तेरह में, और अब नंबर चार पर ट्रेविस हेड आ चुके हैं, जिन्होंने उनतालीस गेंद में शतक बनाया है दो हज़ार चौबीस में। शतक बनाने के चक्कर में ट्रेविस हेड ने बाद में दो तीन बॉल से एक्स्ट्रा ले ली। अगर वो उन दो तीन बॉल का एक्स्ट्रा नहीं लेते तो निश्चित तौर पर वो सबसे तेज शतक तो नहीं बना सकते थे, लेकिन फिर भी इस लिस्ट में नंबर दो पर आ सकते थे, यानी यूसुफ पठान से ऊपर इस लिस्ट में आ जाते, वो अपना शतक पैंतीस से छत्तीस गेंद में पूरा कर सकते थे।